साथ संगत प्यार से बोलिये तान निरनकार साथ संगत आज के समय में जब हम ऐसे किसी समागम में एकठा होते हैं तो सहज भाव में ही साथ संगत एक उमीद जागती है कि मुझे यहाँ बहु भाशी बहु रंगी बहु संस्कृतिक नजारे देखने को मिलेंगे क्योंकि साथ संगत दिन बदिन जो परिवार बढ़ता जा रहा है और जिस तरह से साथ संगत ये सच्चाई का पैगाम सचे पात्षा पहला रहे हैं ये परिवार असीम होता जा रहा है और साथ संगत भिन भिन परकार के रंग उसमें जुड़ते चले जा रहे हैं बहुत अच्छा लगता है लेकिन साथ ही साथ दास कभी कभी ये मिसूस करता है कि हम लोगों की जिम्मेदारियां और बढ़ जाती है जब साथ संगत बात अपने घर की हो तो जिम्मेदारी घर वालों के प्रती ही होती है जब बात महले तक पहुंच जाती है शेहर तक पहुंच जाती है तो जवाब देही भी बड़ी हो जाती है सवाल भी बड़े हो जाते हैं किसी प्रांत के लीडर जैसे अभी आपने देखा जब वो आते हैं उनके उपर उठाई जाने वाली उंगलियां भी उतनी ही ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि जिम्मेदारी बड़ी है कहते हैं बड़े सर की सोच बड़ी होती है जितना बड़ा सर उतनी बड़ी सोच अगर उस हिसाब से देखें साथ संकत तो सचे पातिशा ने हमें विशालता की परम सीमा तक पहुँचा दिया प्रभू से जोड़ दिया जिस से विशाल और कुछ नहीं एक तरफ से तो उसे हम विस्तार कहेंगे लेकिन दूसरी और उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी भी बढ़ गई जिस लाइन से दास तालुक रखता है फिल्म लाइन एक्टिंग की लाइन उसमें आम तौर पे हम ये बात सुना करते थे कि अगर तुम्हें मशहूर होना अच्छा लगता है अगर तुम्हें अच्छा लगता है कि लोग जाते जाते रास्ते में तुम्हें पहचाने तुम्हारे नजदीक आएं तुमसे बात करें फोटो खिजवाएं उटोग्राफ लें अगर मन में ये तमन्ना है तो ये बात समझ लेना कि इसकी एक कीमत भी है ये मुफ्त नहीं है कोई भी इनसान जो सड़क पे जा रहा है उसे उसके जानने वाले ही पहचानेंगे और वही सवाल करेंगे वही चंद लोग उससे सवाल पूछेंगे लेकिन अगर तुम स्क्रीन पे दिखाई देते हो लोग अपने घरों में बैठे भी तुम्हें देख लेते है तो तुम सड़क पे जब चल रहे हो तो तुम्हें मालूम नहीं कौन अपने घर में बैठा कौन अपनी गाड़ी में बैठा कौन अपने साइकल में कौन अपने आटो में बैठा तुम्हें डिस्कस कर रहा हो तुम नहीं जानोंगे लेकिन लोग कहेंगे अच्छा ये तो वो है ना जिसे हमने उस प्रोग्राम में देखा था और इसकी तो वो फिल्म देखी थी तो जिम्मेदारी का लेवल बढ़ गया अगर मानो तो ना मानो तो कोई समस्या ही नहीं सत्संगत दास इतनी लंबी जो बात कह रहा है उसके पीछे केवल भाव एक है कि सत्गुरु ने इस प्रभु के साथ जोड़के जो जिम्मेदारी हमारे उपर डाली जिसको उसका एसास हो जाता है वो ये बात जानता है कि कोई भी इनसान खड़ा होके मुझसे ये सवाल कर सकता है कि आप दिरंकारी है अगर आप दिरंकारी है तो फिर आपका करम दिरंकारी वाला है आपका व्योहार दिरंकारी वाला है या मैं यूं मान लूँ कि दिरंकारी ऐसे ही होते है दास को बहुत पुरानी बात याद आ रही है हमारे मिशन के एक बहुत विद्वान महात्मा हुए आज शरीरी ग्रूप में हमारे बीच नहीं है पंड़त निर्मल जोशी जी वो साथ संगत एक बार समागम में खड़े होके ये बात कह रहे थे देली का वो सालाना समागम उन्होंने एक बात कही के साथ संगत इतनी बड़ी हांडी डाल की रखी जाती है पकने के लिए जिसमें डाल के हजारों लाखों दाने होते हैं लेकिन जब कोई टेस्ट करने आता है चेक करने आता है तो एक दाना उठाता है और फैसला सुना देता है के अभी डाल नहीं गली एक दाने पे पूरी हांडी का फैसला हो जाता है उस महातमा ने उस विद्वान महातमा ने कहा कि अपने अपने दिलों में ये विचार रखें के कहीं इतनी बड़ी हांडी का वो दाना मैं तो नहीं जिसे देख के सारी हांडी के बारे में कोई अंदाजा लगा देगा ये जिम्मेदारी अगर हर दाना अपने उपर महसूस करेगा तो फिर साथ संगत जहां बड़ों-बड़ों की दाल नहीं गलती वहां भी ये आवाज पहुंचेगी लेकिन साथ संगत हमारी समस्या क्या है कि हम सिर्फ बातों से अपने कान भर लेते हैं नजारों से अपनी आँखें भर लेते हैं मरम को नहीं समझते अभी किसी आइटम की बात हो रही थी दास पीछे खड़ा था जिकर चल रहा था आइटम नंबर का बड़ा रिवाज है आज कल टेलिविजन पर देख लें एक इंसान खड़ा होके माइक पर कह देता है पैचान कौन सब हसना चुरू कर देते हैं देश का नारा हो गया पैचान कौन दास को ऐसा मैसूस हो रहा था काश किसी ने शीशे के सामने खड़े होके कहा होता के पैचान कौन दुनिया को पहचानने के लिए होड लगी है अपने आप को पहचानने की फुरसत नहीं है किसी ने बहुत अच्छा लिखा है कि जब कभी करता हूँ उस नंबर पे टेली फून मैं उसको बस मसरूफ ही पाता हूँ मैं उसको बस एंगेज ही पाता हूँ मैं जब कभी करता हूँ उस नंबर पे टेली फून मैं उसको बस मसरूफ ही पाता हूँ मैं उसको बस एंगेज ही पाता हूँ मैं पूछता हूँ जब मैं ये अरबाबे टेली फून से जो टेली फून डिपार्टमेंट में काम करने वाले लोग हैं उनसे पूछता हूँ जब मैं ये अरबाबे टेली फून से क्यूं फुला नंबर मुझे मिलता नहीं क्यूं उधर पता कोई हिलता नहीं क्यों कमल दिल के मेरे खिलता नहीं उस तरफ से तब ये आता है जवाब ये तो नमबर आप ही का है जनाब क्यों फ़ला नमबर मुझे मिलता नहीं क्यों उधर पता कोई हिलता नहीं क्यों कमल दिल के मेरे खिलता नहीं उस तरफ से तब ये आता है जवाब ये तो नमबर आप ही का है जनाब दूसरों से बात बेशक कीजिए खुद से मिलने की न कोशिश कीजिए आदमी खुद से मुखातिब हो सके आज की मसरूफ दुनिया में कहां ममकिन है ये ये है साथ संगत हमारी सचाई किसी शायर की उडान देखिए कि उसने सिर्फ इस बात को एक कविता की रूप में बांद दिया कि अगर मैं अपना नमबर डायल करूँ तो मुझे हमेशा इंगेज्ड मिलता है ये हम सब की कहानी है साथ संगत कि जब मैं अपना नमबर डायल करता हूँ तो वो मसरूफ होता है उससे कभी बात नहीं होती आज सचे पात्षा ने और कुछ नहीं किया मेरी मुझ से बात करवा दी बस मेरी मुझ से पहचान करवा दी कि बेटा अपने आपको देख अपने आपको सवाल पूछ और फिर आगे बढ़े साथ संगत जिसको म्यूजिक का ग्यान नहीं है वो अराम से बैठा है यहां कोई गीत बोल रहा है यहां कोई बाजा बजा रहा है वो अनंद ले रहा है उसे कोई समस्या नहीं जिसे म्यूजिक का ग्यान है वो वहां बैठा बैठा भी ओई होई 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 होई, यह सुर से हट गया, مज़ा खराब हो, बाजा कैसा बजा रहा है और इसको ताल की समझ नहीं, तो मुझे मेरा ग्यान परेशान कर रहा है मुझे उल्चान मिला था परेशानी दूर करने के लिए, मैं ग्यान से परेशान हो गया हमारे साथ ऐसी बात नहो इसी बात पर खत्म करता हूँ कि बाबा जी ने ग्यान दिया था अपने आप को मिलाने के लिए मैं देखता हूँ क्योंकि मुझे समझ आ गई बाबा जी किस बात से खुश होते हैं मैंने लोगों को मिलाना शुरू कर दिया है देख लो की कर रहे ने ऐसे बाबा जी खुश होंगे मैं परिशान हो गया बाबा जी तो पता नहीं माफ भी कर देंगे मैं माफ नहीं कर पाँगा साथ संगत बाबा जी के ग्यान को अपने आप से मिलाओं कि मैं क्या कर रहा हूँ पहचान कौन अपने आप को पहचान कि मैं बाबाजी की शिक्षा के मताबिक चल रहा हूँ या नहीं चल रहा अशीरवाद दो साथ संगत के जैसे बाबाजी चाते हैं उस तरह से जिंदगी जी पाऊँ और साथ संगत जिंदगी भर सच्चे पाध्षा की दी हुई शिक्षा और ग्यान से अपने ही जीवन को मिलाता रहूं और सुधार होता रहे